नमस्कार, मैं हूं आंचल सिंह। उत्तर प्रदेश से बड़ी खबर आ रही है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने China के लिए एक बहुत बुरी खबर दे दी है और उन्होंने ये ऐलान कर दिया है कि अब दीपावली पर जो गणेश और लक्ष्मी की मूर्तियां China से आयात की जाती थी अब वो नहीं आएंगी और उनका उत्पादन Gorakhpur में ही होगा। तो जिस तरीके से प्रधानमंत्री Modi ने आत्मनिर्भर भारत अभियान की शुरुआत की थी, उसमें उत्तर प्रदेश सबसे आगे आकर उसने ये कदम उठाया है और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने ये ऐलान कर दिया है और साफ शब्दों में कह दिया है कि इस बार दीपावली के अवसर पर चीन से गौरी गणेश की मूर्तियां नहीं आएंगी और इनका उत्पादन Gorakhpur में ही किया जाएगा। और Gorakhpur का टेराकोटा चीन से ज्यादा अच्छे उत्पाद तैयार करता है, फिर ऐसी स्थिति में हम चीन से मूर्तियां और दिया क्यों आयात करेंगे। तो जिस तरीके से Yogi Adityanath ने मूर्ति और दियों को लेकर ये फैसला लिया है, इससे ये साफ हो गया है कि Yogi Adityanath अब उत्तर प्रदेश को आत्मनिर्भर बनाना चाह रहे हैं। जिस तरीके से केंद्र सरकार ने फैसला लिया है कि भारत को आत्मनिर्भर बनाने के लिए प्रधानमंत्री Modi ने आत्मनिर्भर भारत अभियान शुरू किया और जिस तरीके से उन्होंने छप्पन हजार सात सौ चौवन उद्यमियों को दो हजार दो करोड़ का लोन भी दे दिया है। तो अब उत्तर प्रदेश सरकार जो लोग बेरोजगार हैं उनको रोजगार देने के लिए नए-नए कदम उठा रही है। इससे पहले भी उत्तर प्रदेश ने फैसला लिया था, जब ये हुआ कि China से विमुख होकर कंपनियां अलग-अलग देशों में जाएंगी, उसमें भारत उसकी पहली पसंद है। तो उत्तर प्रदेश ने जो अवसर उसके पास था वो ना गंवाते हुए Yogi Adityanath ने तुरंत उन लोगों के विशेष पैकेज बनाया और उन कंपनियों को लुभाने के लिए उन्होंने तरह-तरह की स्कीमें भी दी। साथ में जो निवेशक थे, जो कंपनियां थी, उसमें से अमेरिकी कंपनियों से सौ ऐसी कंपनियां थी और जो निवेशक थे जो अमेरिका के थे, उससे Yogi Adityanath ने खुद बात की और उसके बाद अब Gorakhpur में जो दीपावली पर मूर्ति और दिए बाहर से आते थे, यानी कि China से आयात किए जाते थे, अब वो खुद Gorakhpur में उसका उत्पादन होगा। तो योगी सरकार के जो ये फैसले हैं लगातार ये China के लिए बहुत बड़ा झटका है। इससे पहले भी China को झटका देते हुए Yogi Adityanath ने ये फैसला लिया था कि जो भी कंपनी आएंगी उसको उत्तर प्रदेश में विशेष पैकेज मिलेगा और अब खुद का जो उत्पादन है वो बढ़ाने के लिए लघु और मध्यम उद्योगों से जुड़े उद्यमियों पर एक क्लिक पर उन्होंने लोन भी दे दिया है। और Yogi Adityanath ने दो हज़ार दो करोड़ का लोन उन सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यमियों को दिया है। साथ में आपको बता दें कि सिद्धार्थ नाथ सिंह ने ये कहा है कि प्रधानमंत्री जी लोकल को वोकल करने के लिए आप आपके मंत्र को अमल में लाकर हम शीघ्र ही अपने कुटीर एवं लघु उद्योगों को ग्लोबल ले जाएंगे। निश्चित रूप से हमारा देश आर्थिक तौर पर शक्तिशाली बनेगा। तो जिसके तौर पर उन्होंने ये कहा कि प्रधानमंत्री के आह्वान के बाद ही ये राज्य सरकार ने फैसला लिया है, यानी कि Yogi Adityanath ने ये फैसला लिया है और जो ये लोन दिया गया है।
प्रधानमंत्री Narendra Modi के आह्वान के बाद जो उन्होंने आत्मनिर्भर भारत की बात कही थी, लोकल को वोकल की बात कही थी कि जो लोकल है प्रोडक्ट उसे यूज ही ना करें, उसका प्रचार और प्रसार करें, उसी के बाद ये फैसला लिया गया है। साथ में ही सिद्धार्थनाथ का ये भी कहना है कि माननीय मुख्यमंत्री श्री Yogi Adityanath जी के कुशल मार्गदर्शन में राज्य की अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ और आत्मनिर्भर बनाने की दिशा में UP गवर्नमेंट हर संभव कदम उठा रही है। और साथ में उन्होंने ये भी कहा कि माननीय प्रधानमंत्री Narendra Modi द्वारा दी गई आर्थिक पैकेज UP एमएसएमईएस के लिए संजीवनी का काम करेगा और हमारे मुख्यमंत्री Yogi Adityanath जी के विजन को पूरा कर UP की बड़ी संख्या में रोजगार प्रदान करने वाला एवं विश्व को आपूर्ति करने वाला राज्य बनेगा। साथ में ही उन्होंने ये भी बताया कि जिस तरीके से Yogi Adityanath ने जो फैसला लिया था 2002 करोड़ का लोन का, उस पर भी उन्होंने कहा कि CM Yogi Adityanath जी के नेतृत्व में UP देश का पहला राज्य बन जाता है जो प्रधानमंत्री द्वारा दिए गए सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्योगों के लिए पैकेज घोषणा करने के अगले दिन ही 2002 करोड़ की लोन की धनराशि कुल छप्पन हजार सात सौ चौवन छोटे उद्यमियों के खाते में जमा कर देता है। इससे दो से ढाई लाख नौकरियों का भी सृजन होगा। तो ये जो रोजगार के अवसर निकलेंगे, दो से ढाई लाख नौकरियों का जो सृजन होगा, इसकी भी उन्होंने बात कही। तो जिस तरीके से Yogi Adityanath कदम उठाते रही हैं, चाहे वो प्रवासी मजदूरों को लेकर हो या फिर रोजगार के अवसर प्रदान करने के लिए हो, जिस तरीके से Yogi Adityanath ने ये फैसले लिए हैं, क्योंकि जो प्रवासी मजदूर हैं जो उत्तर प्रदेश के अन्य राज्यों में गए हैं उनको भी काफी दिक्कत का सामना करना पड़ा है, जिसके बाद Yogi Adityanath ने लगातार ऐसे फैसले लिए हैं कि जो मजदूर हैं जो बाहर प्रदेश से जाते हैं उनको दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। इससे पहले भी Yogi Adityanath ने उन राज्यों को भी ये संकेत दे दिए थे जो इनका पालन पोषण नहीं कर पा रहे थे इस लॉकडाउन के बीच, जिनको ज्यादा दिक्कतें उठानी पड़ी थी, जिन मजदूरों के को उनके राज्य सरकारों को भी ये साफ संदेश दे दिए थे कि जब आपकी अर्थव्यवस्था को बढ़ाने के लिए इन मजदूरों ने अपना खून पसीना एक कर दिया, लेकिन आज वो सरकारें उनका पालन पोषण नहीं कर पा रही हैं, जिसकी वजह से उनको इतनी दिक्कतें उठानी पड़ रही हैं। यहाँ तक कि हमने ये देखा कि सरकारें व्यवस्था नहीं कर पाई, जिसके बाद इतनी आनंद विहार में भीड़ इकट्ठा हुई थी और हमने देखा कि आनंद विहार में इतनी भारी भीड़ इकट्ठा हुई थी और जिसमें UP के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने उन्हें बस चलाकर उत्तर प्रदेश में उनको लेके गए थे और अब उनके रोजगार की भी व्यवस्था उत्तर प्रदेश की सरकार लगातार कर रही है। तो इससे पहले आपको बता दें कि केंद्र सरकार की तरफ से भी ऐसे मजदूरों के लिए, ऐसे किसानों के लिए, साथ में ही उन किसानों के लिए भी जो लोन लेना चाहते हैं उनके लिए भी बड़ा ऐलान किया है। जिस तरीके से प्रधानमंत्री Narendra Modi ने 20 लाख करोड़ का पैकेज दिया था, सभी वर्गों को ध्यान में रखते हुए उसके कड़ी में निर्मला सीतारमन जो वित्त मंत्री हैं, उन्होंने कल उद्यमियों की बात की थी और आज उन्होंने किसानों और मजदूरों को लेकर बड़े ऐलान किए हैं। उस पर आपको बताते हैं कि क्या-क्या ऐलान आखिर निर्मला सीतारमन ने किए हैं। तो आज निर्मला सीतारमन जो वित्त मंत्री हैं, उनके तरफ से छोटे किसानों को रियायती दरों पर 4 लाख करोड़ का लोन देने का ऐलान किया गया है। साथ में ही उन्होंने ये भी कहा है कि 25 लाख किसान क्रेडिट कार्ड भी बांटे गए हैं। तो ये किसानों के लिए जो आज उन्होंने ऐलान किया है कि 3 करोड़ किसानों को रियायती दरों पर कर्ज दिया गया है और 4 लाख करोड़ का ऐलान भी किया गया है और ये किसानों, छोटे किसानों को रियायती दरों पर ये लोन दिया जाएगा। साथ में उन्होंने ये भी कहा है कि नाबार्ड ग्रामीण बैंकों के जरिए उनतीस हजार पाँच सौ करोड़ की मदद किसानों को की गई है। मार्च अप्रैल में छियासी हजार करोड़ का कर्ज दिया गया और ग्रामीण आधारभूत ढांचे के लिए 2200 करोड़ भी दिए गए हैं। साथ में आपको बता दें कि वित्त राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर ने भी बताया कि न्यूनतम दैनिक मजदूरी बढ़ाकर 202 रुपए कर दी गई है। तो ये जो लगातार मांग उठती रही है मजदूरों की तरफ से कि जो उनका मिनिमम वेज प्राइस है वो बहुत ही कम है, जिस पर आज केंद्र सरकार ने ये बड़ा फैसला लिया है। वित्त मंत्रालय ने बड़ा फैसला लेते हुए वित्त राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर ने बताया कि वो बढ़ाकर 202 रुपए कर दी गई है। यानी कि प्रवासी मजदूरों और ये जो मजदूर हैं, दिहाड़ी मजदूर, उनको खासा ध्यान में रखकर ये फैसला लिया गया है। और वहीं प्रवासी मजदूरों के लिए भी ये कदम उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने भी उठाया है। उन्होंने जो रेहड़ी पटरी वाले हैं, जो अपने सब्जी बेचकर गुजारा करते हैं या जो लोग अभी बेरोजगार हैं, उनके लिए उन्होंने एक पैकेज दिया है कि दस हजार का लोन उनको दिया जाएगा, यानी प्रति व्यक्ति को दस हजार का लोन दिया जाएगा ताकि वो अपना बिजनेस जो छोटा मोटा काम कर रहे हैं वो बढ़ा सके। और साथ में ये जो लोन दिया जाएगा वो भी उसका रियायती दरों पर उनको दिया जाएगा, यानी ब्याज बहुत रियायती दर होगी, बिना किसी सिक्योरिटी के ये लोन दिया जाएगा और आसान किस्तों पर ये लोन दिया जाएगा। साथ में ही आपको बता दें कि जो वित्त राज्य मंत्री ने आज बताया प्रवासी मजदूरों को लेकर, उन्होंने कहा प्रवासी मजदूरों का मनरेगा के तहत रजिस्ट्रेशन किया जाएगा, यानी कि जो प्रवासी मजदूर जा रहे हैं उनका मनरेगा के तहत रजिस्ट्रेशन भी किया जाएगा। साथ में आपको बता दें कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने पैकेज पर जानकारी देते हुए बताया कि सभी मजदूरों को न्यूनतम मजदूरी का फायदा देने की कोशिश है। 10 से कम कर्मचारी वाली संस्था सालाना कर्मचारियों का हेल्थ चेकअप कराए। ऐसी संस्थाओं को ईएसआईसी के दायरे में लाएंगे। खतरनाक क्षेत्र में काम करने वाले लोगों के लिए ईएसआईसी जरूरी है। साथ में उन्होंने 8 करोड़ प्रवासी मजदूरों के लिए राशन की बात कही और उन्होंने कहा कि 3,500 करोड़ का प्रावधान इन लोगों के लिए है। 8 करोड़ प्रवासी मजदूरों के लिए अगले 2 महीने तक प्रवासी मजदूरों को 5 किलो राशन मिलेगा, जिनमें गेहूं, चावल के अलावा 1 किलो चना भी दिया जाएगा। साथ में उन्होंने एक बड़ी बात की है जिसकी देश में मांग उठती रही है, one nation one ration scheme की लागू किया जाएगा। तो ये अगस्त से लागू किया जाएगा। इसकी पूरे देश में मांग उठती रही है। लोगों को ये दिक्कतों का सामना करना पड़ा, जो लॉकडाउन में काफी लोगों का ये बड़ा मुद्दा रहा है कि ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है जिसकी वजह से उन लोगों को पलायन करना पड़ा, क्योंकि उनका जो राशन कार्ड है वो कहीं और का है और वो प्रवासी मजदूर हैं। अगर उनका गांव का राशन कार्ड है वो किसी और राज्य में रह रहे हैं, तो इसमें खासा दिक्कत उनको आई है। लेकिन अब सरकार ऐसी जो दिक्कत है उसको खत्म करने के लिए वन नेशन वन राशन की स्कीम लागू की है और ये अगस्त 2020 तक राशन कार्ड की नेशनल प्रॉफिटेबिलिटी का काम किया जाएगा। रात में काम करने वाली महिलाओं के लिए भी नियम लाए जाएंगे। तो जिस तरीके से सरकार ये कदम उठा रही है मजदूरों और किसानों के लिए, आ, किसानों को जो लोन देने की बात कही है, साथ में उन्होंने मुद्रा लोन देने की भी बात कही है और ये लोन पचास हजार तक या पचास हजार अगर रुपए से कम है, जबकि तीन महीने के बाद अपनी किस्त चुकाएंगे तो समय चुकाने वालों को दो प्रतिशत ब्याज में छूट दी जाएगी। मुद्रा लोन में शिशु लोन लेने वाले तीन करोड़ लोगों को दो परसेंट सस्ता ब्याज का फायदा मिलेगा। साथ में ही एक दशमलव छह दो लाख करोड़ रुपए का लोन इनके पास है। मिडिल इनकम ग्रुप जिनकी छह लाख से अट्ठारह लाख रुपए सालाना इनकम है, उनके लिए अफोर्डेबल हाउसिंग के लिए क्रेडिट लिंक सब्सिडी स्कीम का भी फायदा 2021 तक बढ़ाया जा रहा है। ये योजना मार्च 2020 में खत्म हो रही है। आदिवासियों के लिए भी रोजगार बढ़ाने के लिए कैंपा फंड छह हजार करोड़ रुपए का होगा। तो आज निर्मला सीतारमन ने जो प्रवासी मजदूर हैं उनके लिए बात की, साथ में किसानों के लिए, आदिवासियों के लिए, जो ऐसे वर्ग हैं जिनकी बात लगातार विपक्ष उठाती रही है और उनका ये दावा है कि सरकार ये सूट बूट की सरकार है, इन लोगों को कोई फायदा नहीं मिलता, लेकिन सरकार हमेशा ही ऐसे लोगों का, लोगों को ध्यान में रखते हुए काम कर रही है। और जिस तरीके से ये फैसले लिए गए हैं और जिस तरीके से ये ऐलान किए गए हैं, इससे ये साफ नजर आ रहा है कि सरकार को हर वर्ग का ध्यान है और इसीलिए किसानों के साथ साथ प्रवासी मजदूरों के साथ साथ आदिवासियों का भी खासा ध्यान रखा गया है। जय हिंद, जय भारत।